नमस्कार, मैं हूं खुशबू हजारे, आप देख रहे हैं खबर ठिकाना। Love जिहाद को लेकर कई जगह कई तरह की बातें कही जा चुकी है, लेकिन कुछ जगह ऐसी है जहां पर इसको लेकर कानून भी बनाए गए हैं। इसको लेकर गुजरात में एक ऐसा कानून है जिसमें गुजरात की High Court भी कुछ नहीं कर सकती, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ वहां पर सुप्रीम कोर्ट का ही ऑर्डर चलता है। Love जिहाद को लेकर गुजरात में एक कानून बनाया गया जिसमें कहा गया दूसरे धर्म की लड़की को अगर बहला फुसलाकर, धोखा देकर, लालच देकर अगर शादी करने के बाद धर्म परिवर्तन करवाया जाता है तो उसके लिए 5 साल की सजा है और 2 लाख का जुर्माना है। और अगर लड़की नाबालिग है तो फिर ये सजा बढ़कर 7 साल हो जाती है और जुर्माना भी बढ़कर 3 लाख रुपए हो जाता है। इस कानून के एवज में एक संगठन ने High Court में चुनौती दी थी। इस कानून की कुछ धाराएं हैं उसमें बदलाव करने की डिमांड की थी, लेकिन High Court ने भी इस पूरे मामले में कुछ कहने से मना कर दिया, क्योंकि इस पूरे कानून में अगर किसी की चलती है तो वो सुप्रीम कोर्ट ही है। सबसे बड़ी बात, कानून क्या खुद गुजरात सरकार भी अपने इस रूल का या इस लॉ का काफ़ी सपोर्ट करती है और उनके हिसाब से ये कानून दो रिलीजन के लोगों को शादी करने से तो नहीं रोकता है, लेकिन धोखा देकर या गलत नीयत से शादी अगर की जाती है तो उसमें ये कानून काफ़ी मददगार साबित होता है। हालांकि इस मामले में एफआईआर आप तभी दर्ज करवा सकते हैं जब ये प्रूफ कर पाए कि शादी जो है वो बहला फुसला कर, लालच देकर या ज़बरदस्ती की गई है लड़की की दूसरे रिलीजन में। खबर ठिकाना में अभी के लिए बस इतना ही। पल पल की अपडेट्स को hindi में जानने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल खबर ठिकाना।